दोस्तों, Sunny Deol की एक ऐसी मूवी जिसके अंदर सिर्फ एक तीन मिनट का शॉट करने के लिए दो दिन का समय लग गया था। फाइनली जितने भी डायरेक्टर्स थे उस मूवी के, प्रोड्यूसर थे, उन्होंने हाथ जोड़ लिए थे और उन्होंने कह दिया था कि इस शॉट को कोई भी नहीं कर सकता। जी हाँ दोस्तों, और उसे करा था हमारे Sunny Paaji ने। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि वो कौन सी ऐसी पिक्चर है और उस कौन सी पिक्चर का ये शॉट है, तो मैं आप लोगों को फाइनली बता देता हूं कि ये पिक्चर कौन सी है। दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं Sunny Deol का नाम आज भी bollywood के दिग्गज अभिनेताओं की लिस्ट में शुमार है और यही वजह है कि वह दुनिया भर में काफी ज्यादा फेमस भी है। Sunny Deol अपने दमदार अभिनय से पिछले 40 साल से लगातार लोगों के दिल जीतते आ रहे हैं। हालांकि अपने करियर के बीच में उन्होंने काफी उतार चढ़ाव भी देखे हैं, पर उसके बावजूद भी bollywood पे राज करने से उन्हें कोई नहीं रोक सका। Sunny Deol ने अब तक अपने करियर में बॉक्स ऑफिस पर एक से एक बढ़कर फिल्में दी हैं, जिनमें कुछ ऐसी भी फिल्में हैं जिन्हें जितनी बार देखो मन नहीं भरता। सन्नी की एक ऐसी ही फिल्म का नाम मैं बताने जा रहा हूं। साल उन्नीस सौ पचासी में आई, जिसका नाम Arjun था। जी हाँ दोस्तों, ये Arjun पिक्चर की बात कर रहा हूं। रिलीज के साथ ही सन्नी की फिल्म Arjun बॉक्स ऑफिस पर छा गई थी, जिसमें सन्नी के साथ डिम्पल कपाड़िया लीड रोल में नजर आई थी। दर्शकों को सन्नी की फिल्म Arjun काफी पसंद आई थी और साल उन्नीस सौ पचासी में यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर छठी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी थी। इस फिल्म से जुड़ा एक किस्सा है जिसके बारे में मैं बात कर रहा था। जी हाँ दोस्तों, जिसके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। दरअसल इस फिल्म में एक आइकॉनिक Scene है जिसमें Sunny Deol के दोस्त को मारने के लिए गुंडे आ जाते हैं। इस Scene में झमाझम बारिश होती रहती है। वहीं सेट पर एक हजार लोग दो दो छाते लिए खड़े होते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक हजार लोग हैं पूरे और दो दो छाते लिए खड़े हैं। इस Scene में सन्नी को छातों के बीच से गुजरते हुए अपने दोस्त को वहां से भगाना होता है विद एक्शन सीन्स। लेकिन ये सुनने में जितना आसान लगता है उतना ही कठिन इसे शूट करना था। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस तीन मिनट के Scene को शूट करने में डायरेक्टर्स के पसीने छूट गए थे और उन्होंने हाथ जोड़ लिए थे कि हम इस Scene को शूट नहीं कर सकते और फाइनली अब हमें इस Scene को पिक्चर के अंदर से हटा देना चाहिए। इस Scene को शूट करने में दो दिन का समय भी लगा था, क्योंकि बारिश के बीच में जब Sunny Deol अपने दोस्त को लेकर वहां से निकलते थे तो हजारों छातों के बीच में फंस जाते थे और साथ ही साथ वहां एक्शन सीन्स करना बहुत ही मुश्किल हो गई थी। बड़े ही मुश्किल से ये Scene को शूट किया गया और फिल्म की रिलीज के बाद ये तीन मिनट का Scene ही फिल्म की जान बन गई थी। बता दें, ये फिल्म मुंबई के एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली के Arjun मालवंकर Sunny Deol नामक एक युवा शिक्षित लेकिन बेरोजगार व्यक्ति के बारे में थी। इसमें उसके दोस्तों का एक समूह है जो बेरोजगार है और वह सभी उस व्यवस्था से निराश हैं जो भ्रष्टाचार और कमजोरों के शोषण पर पनपती है, यानी लोगों का शोषण करने में लगे हुए हैं। साथ ही साथ एक्शन से भरपूर इस फिल्म का निर्देशन राहुल रवैल ने किया था। ये फिल्म Sunny Deol की बेस्ट फिल्म बताई जाती है, जिसे बाद में तमिल में सत्या, तेलुगु में भरतमलो, अर्जुनुड्डू, कन्नड़ में संग्राम और सिंगली में सुरानी माला के नाम से बनाया गया था। यानी इस पिक्चर का रीमेक बनाया गया था, वो भी तेलुगु के अंदर, तमिल के अंदर, साथ ही साथ कन्नड़ के अंदर। दोस्तों, आपने bollywood में अक्सर देखा होगा कि तेलुगु, तमिल या कन्नड़ मूवियों का रीमेक bollywood में बनता है, बट Sunny Deol ने उन्नीस सौ में वो जादू करके दिखा दिया था, जिसे साउथ इंडस्ट्री प्रभावित हुई थी और उसने अपनी लैंग्वेज के अंदर इस पिक्चर को दोबारा से बनाया था। दोस्तों, ये कहीं ना कहीं Sunny Deol के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी 1985 के अंदर ही। और वैसे भी आजकल तो bollywood पे Sunny Deol का प्रॉपरली राज चल ही रहा है, आप जानते ही हैं। दोस्तों, गदर टू की सक्सेस के बाद से हर कोई उनको पूछ रहा है, साथ ही साथ बड़े बड़े डायरेक्टर एंड प्रोड्यूसर्स अक्सर उनके ऑफिस के चक्कर लगाया करते हैं, क्योंकि उन्हें पता चल गया है इस bollywood के बाजार में सिर्फ और सिर्फ Sunny Deol ही है जो एक ऐसा बंदा है जो पूरी मार्केट को गर्म करके रख सकता है, पूरी मार्केट का कलेक्शन हाई रख सकता है। जिसके बाद से तो कहना ही क्या है, जब गदर रिलीज हुई तो गदर ने बहुत गदर मचाया, पर जब गदर टू रिलीज हुई तो इसने तो बहुत तगड़ा गदर काटा। किसी ने नहीं सोचा था कि एक फिल्म का सीक्वल वो भी 22-23 साल बाद आ रहा है और वो इतना जबरदस्त कलेक्शन करके दिखाएगा। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी अचीवमेंट रही है हमारे Sunny Paaji के लिए, जिसके बाद से उनको बहुत बड़ी बड़ी फिल्म्स के भी ऑफर होने शुरू हो गई। ये आप लोग जानते ही हैं, चाहे वो सफर मूवी हो या फिर वो मूवी हो हमारे Sunny Paaji की रामायण। रामायण के अंदर हनुमान का किरदार निभा रहे हैं, साथ ही साथ सफर मूवी की शूटिंग तो करने में चुपचाप लगे हुए ही हैं। Sunny Deol सफर मूवी के अंदर बहुत जबरदस्त रोल अदा कर रहे हैं, मोटिवेशनल मूवी होने वाली है, साथ ही साथ salman khan का कैमियो भी है इस पिक्चर में। अब बात salman khan और Sunny Deol की आ ही गई है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि Sunny Deol और salman khan एक और बड़े प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू करने वाले। जी हाँ दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट है इस पे डिसीजन लिया गया गोवा के अंदर। एक्चुअली के अंदर गोवा में एक मीटिंग चल रही थी, एक इवेंट था, जिस इवेंट के अंदर हमारे salman khan और Sunny Deol दोनों पहुंचे थे। और जब Sunny Deol और salman khan की मीटिंग हुई तो गोवा की बीच पे इन्होंने खूब मस्ती भी करी, इन्होंने उस प्रोजेक्ट पे बात करी जिसपे जल्द ही काम शुरू करने वाले हैं। वैसे दोस्तों, जो मैंने Arjun का Scene बताया है आप लोगों को, ये आप लोगों ने वीडियो में देख लिया होगा और वीडियो में देख के आपको आइडिया भी लग गया होगा किस तरह Scene को शूट करा गया था और कितनी मेहनत लगी थी। पर जो भी कहो, Sunny Deol की एक्टिंग रियल है। Sunny Deol एक एंग्री यंग मैन की तरह bollywood के अंदर एंट्री मारते हैं और वो bollywood की तमाम पिक्चरों को सुपर डुपर हिट बनाना जानते हैं, चाहे वो इनकी घातक हो, घायल हो, दामिनी हो, गदर हो या फिर और भी तमाम पिक्चरें हो, चाहे Arjun हो। ये बहुत ही ब्लॉकबस्टर्स मूवी रही है। बेशक इनका करियर काफी उतार चढ़ाव का सामना करा है, पर उसके बावजूद भी Sunny Deol ने bollywood के अंदर बहुत नाम कमाया है। bollywood के अंदर बहुत से ऐसे सुपरस्टार रहे हैं या बहुत से ऐसे कलाकार रहे हैं जिनके बेटे इंडस्ट्री के अंदर आए, पर हर कोई नहीं चल सका। जी हाँ दोस्तों, सुनील दत्त के बेटे sanjay dutt यानी हमारे संजू दादा ने, संजू बाबा ने बहुत जबरदस्त काम करा, बहुत नाम कमाया। साथ ही साथ धर्मेंद्र के बेटे हमारे Sunny Paaji ने भी बहुत bollywood में नाम करवाया, जबकि अमिताभ बच्चन के बेटे अभिषेक बच्चन bollywood के अंदर कुछ ज्यादा कमाल नहीं कर पाए। जी हाँ दोस्तों, साथ ही साथ अक्षय खन्ना भी कुछ काफी अच्छी, अ, एक्टिंग नहीं कर पाए और काफी ज्यादा कमाल नहीं कर पाए। जितेंद्र के बेटे तुषार कपूर भी काफी ज्यादा नाम नहीं कमा पाए bollywood के अंदर। दोस्तों, हर एक का bollywood में सिक्का चलता नहीं और जिसका चल जाता है उसका गिरता नहीं, और ऐसे ही हमारे कुछ Sunny Paaji हैं। काफी टाइम बाद कम करा तो इतना तगड़ा कमबैक करा कि पूरी की पूरी इंडस्ट्री को हिला डाला और इंडस्ट्री के लिए एक संजीवनी साबित हो गई। वैसे संजीवनी की बात आई गई है यहाँ पे तो मैं बता देता हूँ आपको कि रामायण के अंदर हनुमान का किरदार भी इन साहब को मिल चुका है और उस हनुमान के किरदार के अंदर ये संजीवनी लाते दिखाई देंगे। यानी ये जो संजीवनी लाने वाले हैं, ये संजीवनी bollywood के साथ साथ ranbir kapoor के लिए भी होने वाली है। वैसे ranbir kapoor की एनिमल बहुत अच्छी पिक्चर रही है, साथ ही साथ एनिमल मूवी में bobby deol का किरदार बड़ा बेहतरीन रहा है। लोगों ने bobby deol को बहुत प्यार करा है और हमारे ranbir kapoor को भी बहुत प्यार करा है। पर अगर बात करें रामायण मूवी की, इसमें राम जी का किरदार ranbir kapoor निभा रहे हैं, साथ ही साथ साई पल्लवी सीता बन रही है और हनुमान जी तो Sunny Paaji बनी रहे। यश के खाते में रावण का रोल आ गया है। कहा जा रहा है कि पिक्चर बहुत जबरदस्त होने वाली है क्योंकि हनुमान जी का किरदार जो हमारे Sunny Paaji निभा रहे हैं, पर Sunny Paaji हनुमान जी का किरदार निभाने तक तक सिर्फ सीमित नहीं रहने वाले, ये चले गए हैं हाउसफुल 5 में भी। और हाउसफुल 5 में कॉमेडी और एक्शन दोनों करते नजर आने वाले हमारे अक्षय कुमार के साथ। स्टारर मूवी है, मल्टी स्टार्स हैं इस पिक्चर के अंदर। बट यहाँ मैं एक चीज आप लोगों को बता दूं कि इस पिक्चर में लीड हीरो तो हमारे अक्षय कुमार ही रहने वाले हैं, पर Sunny Paaji भी बहुत ज्यादा एक्शन सीन्स करने वाले हैं। तो लग तो ऐसा रहा है कि शायद हाउसफुल 5 की पूरी की पूरी लाइमलाइट चुरा के ले जाएंगे Sunny Paaji। जी हाँ दोस्तों, बाप पिक्चर के सारे कलाकार इस पिक्चर में दिखने वाले हैं हमें, ये आप लोग जानते ही होंगे। 300 करोड़ का बजट भी बताया जा रहा है। और अगर हम बात करें हमारे ajay devgn की, तो ajay devgn के साथ भी ये साहब अपनी पिक्चर लेके आ रहे हैं सन ऑफ सरदार 2। तो रेडी रही है Sunny Deol की सन ऑफ सरदार 2 के लिए भी। बड़ी बड़ी तमाम bollywood की पिक्चरें जो इनके हाथ लगी हुई है ना, वो पिक्चरें बहुत जबरदस्त तरीके से अब ये करने के लिए पूरे एक्शन मोड में आ चुके हैं। साउथ इंडस्ट्री भी इनका बेताब हो रही है इनके साथ काम करने के लिए और बहुत ज्यादा इंतजार कर रही है कि Sunny Deol फाइनली साउथ में आके भी जबरदस्त एक्शन सीन्स करके लोगों का दिल जीत ले, क्योंकि साउथ इंडस्ट्री को भी पता चल गया कि अब bollywood के अंदर कोई ऐसा बंदा है जो अपनी मूवी के सीक्वल से इतना पैसा कलेक्ट कर सकता है, तो वो सिर्फ और सिर्फ Sunny Deol है और उनके अलावा कोई और नहीं है। और वो फाइनली उन्होंने करके भी दिखा दिया। वैसे दोस्तों कहा जा रहा है कि OMG 2 ने भी अच्छी कलेक्शन करी है, बट OMG 2 compare करे अगर गदर 2 से तो गदर 2 काफी ज्यादा बेस्ट रही है और काफी सक्सेसफुल भी रही है। दोस्तों मैं यहाँ आप लोगों से एक ही सवाल करना चाहूंगा कि आप लोगों को क्या लगता है ये Arjun मूवी का जो Scene है कितना आप लोगों को बेहतरीन लगा है, और क्या लगता है कि मूवी जो, अ, पहले Sunny Deol ने कर दी है, सुपरहिट मूवीज दी हैं, उनके सभी मूवीज के सीक्वल बनने चाहिए या नहीं बनने चाहिए, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और किस किस ने Arjun मूवी देखी है और किस किस ने इस Scene को देखा, ये भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। CHOTA MUH BADI BAAT देखते रहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करिए। देखते रहिए हमारे चैनल को। नमस्कार।